Hello guys and girls, मैं Praveen आपके साथ एंड हम लोग आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन जो हम लोग कर रहे थे APRIL 2019 का जो पेपर है, describe six factors that affect the price of a European put option on a dividend paying share including how they impact the option price. Okay, तो छह फैक्टर्स क्या क्या है? एक तो हमारा हो जाएगा शेयर प्राइस, फिर एक हमारा हो जाएगा स्ट्राइक प्राइस, फिर एक हमारा हो जाएगा टाइम टू एक्सपायरी। टाइम अलग होता है, टाइम टू एक्सपायरी अलग होता है। फिर एक हमारा हो जाएगा सिग्मा, फिर एक हमारा हो जाएगा interest rate, so interest rate, फिर एक हमारा हो जाएगा dividend rate. Okay, so now basically they are talking about put option. ठीक है, हम लोग को बोला है describe six factors that affect, describe six factors. Okay, so I hope so everything is clear. हम लोग टर्म कर रहे हैं APRIL 2019 का, ठीक है। So describe six factors that affect the price of a European put option. तो अगर मान लो मैं शेयर के प्राइस को बढ़ाता हूं तो पुट का दाम गिरेगा। अगर मैं स्ट्राइक प्राइस को बढ़ाता हूं तो मैं इन the money जाऊंगा तो इसका दाम बढ़ेगा। टाइम टू एक्सपायरी जितना ज्यादा होगा वोलैटिलिटी उतना ज्यादा होगा, तो इसीलिए ये बढ़ेगा। सिग्मा जितना ज्यादा होगा उतना पुट का दाम ज्यादा होगा। इंटरेस्ट, इंटरेस्ट, इंटरेस्ट जितना ज्यादा होगा उतना पुट का दाम कम होगा, क्योंकि मैं बेसिकली राइट टू सेल है ना, तो बेसिकली मैं शेयर होल्ड कर रहा हूं, मेरे पास कैश नहीं है, so I am losing out on the interest. Dividend जितना ज्यादा होगा पुट का दाम उतना ही ज्यादा होगा, ठीक है। तो आइए इसको हम लोग समझ लेते हैं। शेयर का दाम ज्यादा है, पुट मतलब क्या होता है? Right to sell, right. Put का मैंने क्या बताया था, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा। पुट अगर बाय किया है, बाय, अगर मैंने पुट बाय किया है तो नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, ऊपर जाने से लैप्स। याद आ रहा है? अगर मान लो स्ट्राइक प्राइस है, स्ट्राइक प्राइस के ऊपर क्या होता है? लैप्स, एंड स्ट्राइक प्राइस के नीचे क्या होता है? एक्सरसाइज। नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, ठीक है ना। तो अगर शेयर प्राइस बढ़ता है तो पुट का दाम गिरता है, ठीक है।
उसके बाद में स्ट्राइक प्राइस, जैसे मान लो अगर 100 का स्ट्राइक प्राइस है, 105 का स्ट्राइक प्राइस है, 110 का स्ट्राइक प्राइस है, तो बेसिकली क्या हो रहा है, हम लोग इन द मनी जा रहे हैं, राइट। टाइम टू एक्सपायरी जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा प्रोबेबिलिटी होगा कि जो, अ, बेसिकली, अ, मेरे फेवर में मूव करेगा, जो पुट ऑप्शन है वो मेरे फेवर में मूव करेगा। सिग्मा जितना ज्यादा होगा, हम लोग को पता है option is a volatility game. Interest, interest बढ़ेगा, मतलब मेरे पास में शेयर है, मैंने अभी तक उसको बेचा नहीं है, सो इसीलिए पुट का दाम गिरेगा। डिविडेंड जितना ज्यादा होगा उतना ही, बोलो ना, डिविडेंड जितना ज्यादा होगा उतना ही पुट का दाम बढ़ेगा, क्योंकि मेरे पास में शेयर है। या-, याद आ रहा है सबको? ठीक है। उसके बाद में consider a European call option currently priced at 15.60 based on an underlying share priced at, अगर मैं यहीं पर कॉल का कर दूं, ये जैसे मैंने पुट का किया है, अगर मैं यहीं पर कॉल का कर दूं तो ये बढ़ेगा, आ, ये गिरेगा। टाइम टू एक्सपायरी जितना ज्यादा होगा ये बढ़िया है, ये बढ़िया है, ये बढ़ेगा और ये गिरेगा, ठीक है ना। आइए इसके बाद हम लोग को बोल रहे हैं कॉल ऑप्शन का जो प्राइस है सी जीरो, सी जीरो का जो प्राइस है दैट इज 15.60, ठीक है। शेयर प्राइस हम लोग को दे दिया है, एस जीरो भी हम लोग को दे दिया है, एस जीरो हम लोग को दे दिया है 34.55, ठीक है। The option has a delta, so delta अपने को दे दिया है 0.5, गामा, गामा अपने को दे दिया है 0.1, ठीक है। थीटा, थीटा अपने को दे दिया है 0.05, day to the power minus one, मतलब हर डे का, और ये नेगेटिव है, नेगेटिव है, ठीक है। So 2 days later the underlying share price has risen to 35। So basically दो दिन के बाद, दो दिन के बाद मेरा एस टू, एस टू मेरा कितना है 35.25, ठीक है ना। Calculate the new approximate value of the call option, explain why a low value of gamma is desirable. मैं पहले थर्ड पार्ट इसका आंसर करूंगा, why a low value of gamma is desirable. मेरा बात ध्यान सुनना। जब हम लोग क्या बोलते हैं, शेयर प्राइस में चेंज होने से ऑप्शन के प्राइस में कितना चेंज होगा, दैट इज डेल्टा। शेयर में चेंज होने से ऑप्शन के प्राइस में जो चेंज होगा दैट इज डेल्टा। अब शेयर का दाम चेंज हो रहा है, शेयर का दाम चेंज होने से डेल्टा में क्या चेंज होगा, देखो basically D D S T of delta is what, gamma, second order. Share का दाम चेंज होने से डेल्टा में जो चेंज होगा that is gamma, right. So अगर मान लो गामा बहुत ज्यादा है, गामा बहुत ज्यादा है तो डेल्टा, गामा बहुत ज्यादा है तो इसका मतलब क्या है, ध्यान से सुनना।
हम लोग को क्या करना है, हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग को रिस्क फ्री पोर्टफोलियो बनाना है, रिस्क फ्री पोर्टफोलियो बनाना है। So basically why a low value of gamma is desirable? Low value of gamma, low value, gamma का वैल्यू अगर लो है इसका मतलब क्या है, अपना शेयर का दाम अगर ऊपर नीचे होता है सो डेल्टा उतना ऊपर नीचे नहीं होगा, और अगर डेल्टा उतना ऊपर नीचे नहीं होगा सो हम लोग को बार बार रीबैलेंसिंग नहीं करना होगा, हम लोग को बार बार रीबैलेंसिंग नहीं करना पड़ेगा, तो हम लोग का कॉस्ट बचेगा, कॉस्ट बचेगा हम लोग का, ठीक है ना। सो बेसिकली मतलब क्या है, लो वैल्यू ऑफ गामा, अगर मान लो गामा का वैल्यू बहुत हाई है, इसका मतलब क्या है, शेयर का दाम अगर चेंज होगा तो डेल्टा चेंज होगा, डेल्टा चेंज होगा तो मेरा पोर्टफोलियो रिस्क फ्री नहीं रहेगा, राइट। डेल्टा चेंज होगा तो मेरा जो पोर्टफोलियो है वो रिस्क फ्री नहीं रहेगा, ठीक है। सो इसीलिए, इसीलिए, अ, हम लोग क्या बोलते हैं, low value of gamma is desirable, low value of gamma is desirable, ठीक है ना। लो वैल्यू ऑफ गामा फिर हम लोग को बोलते हैं approximate value of the call option. So हम लोग बनाए थे ब्लैक स्कोल्स मॉडल, हम लोग बनाए थे ब्लैक स्कोल्स मॉडल में हम लोग क्या बनाए थे, हम लोग बनाए थे change in value is equal to what, delta into change in share price plus, uh, 0.5 into gamma into change in share price का स्क्वायर, ठीक है, plus theta into change in time period, ठीक है। सो ये क्या हो जाएगा, डेल्टा मेरा है 0.5 into change in share price is 0.7, ठीक है, फिर प्लस 0.5 इंटू 0.1 इंटू 0.7 का स्क्वायर माइनस 0.05 इंटू 2, ठीक है ना। चलो बताओ, ये मेरा आ रहा है 0.2745, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, न्यू ऑप्शन प्राइस मेरा कितना आ जाएगा, न्यू ऑप्शन प्राइस मेरा कितना आ जाएगा, 15.87। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Gamma describes how delta changes when the share price changes. A low value of gamma therefore implies that delta is not very sensitive to changes in the share price. मतलब अगर मेरा शेयर प्राइस चेंज होगा तो डेल्टा उतना फ्रीक्वेंटली चेंज नहीं होगा। So the portfolio is likely to require less rebalancing as the share price changes. This is desirable because rebalancing costs time and money and introduces risk. ठीक है ना, इंट्रोड्यूसेस रिस्क, ठीक है, ओके। आइए, तो ये तो मेरा हो गया।
अब इसके बाद में हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 8 में। A portfolio of derivatives is valued today at 10 lakhs. So derivatives का पोर्टफोलियो का वैल्यू कितना है? वैल्यू है अपना 10 लाख का, ठीक है। The one day return on the portfolio between today and tomorrow is normally distributed with parameters mu is 1%, mu अपने को दे दिया है 1% and sigma is 20%. Calculate in respect of the value of the portfolio tomorrow, the expected value of the portfolio, the variance of the portfolio value, the downside semi-variance of the portfolio value relative to the expected value, the shortfall probability relative to 10 lakhs. ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अपने को म्यू बोला है 1%, अपने को क्या बोला है? वन डे रिटर्न का म्यू है अपना 1%, नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। वन डे रिटर्न का अपना 1% है, तो कैसे करेंगे इसको ध्यान देना, कैसे करेंगे इसको ध्यान देना। One day return on the portfolio between today and tomorrow, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं? S one by S zero, ये हो गया अपना रिटर्न, ठीक है ना। S one by S zero return है ना, return is mu is 1%, so if the return is 1%, if the return is 1%, so अपने को बोला expected value of the portfolio, so 10 lakh का अपना पोर्टफोलियो वैल्यू है इंटू 1.01 होगा, because एक दिन का एक्सपेक्टेड रिटर्न है 1% का, सो ये अपने निकाल लेंगे। उसके बाद में अपने को बोल रहे हैं, अ, पोर्टफोलियो का जो, अ, सिग्मा है that is 20%, so it will be, अपने को निकालना है, जैसे एक चीज समझना, आई का दिया हुआ अपने को, ठीक है, I follows normal 0.01 comma 0.2 का स्क्वायर, तो जो 1 प्लस आई होगा एक दिन का, ये क्या फॉलो करेगा? नॉर्मल 1.01 कॉमा 0.2 का स्क्वायर, ठीक है, ये दिया हुआ है अपने को, ठीक है। सो अब जैसे ये तो अपने समझ गए, अब जब वेरिएंस का बात करेंगे ना, सो अपने को निकालना है variance 10 lakh 1 plus I, so this will be 10 lakh का स्क्वायर इंटू 0.2 का square, so again this is 2 lakh का स्क्वायर, ठीक है। फिर बोला है the downside semi variance of the portfolio value relative to the expected value, the downside अपने को क्या बोल रहे हैं, the down side semi variance, तो वेरिएंस का आधा हो जाएगा because normal distribution है। सो इसी को अपने कर देंगे डिवाइड बाय टू, इसी को अपने कर देंगे डिवाइड बाय टू, ठीक है। सो जब इसको अपने डिवाइड बाय टू करेंगे तो अपना डाउन साइड, क्योंकि क्या है सिमेट्रिकल, ये तो चलो अपना वेरिएंस आ गया, एक मिनट, हाँ ठीक है। अब इसके बाद में अगर अपने देखेंगे तो अपना आएगा डाउन साइड सेमी वेरिएंस, क्यों? क्योंकि सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। सो अपने करेंगे दो लाख का स्क्वायर डिवाइडेड बाय टू। फिर अपने को बोल रहे हैं the shortfall probability related to दस लाख, ठीक है। सो अपने को क्या निकालना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी दस lakh one plus x is less than दस लाख, ठीक है। सो बेसिकली यहां पर अपने को क्या निकालना है, probability x is less than zero, दस लाख दस लाख कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। So x is less than zero का मतलब क्या है, x basically x is I and I follows normal zero point zero one comma zero point two का square. So this is what probability z is less than zero minus zero point zero one whole divided by zero point two, ठीक है। अब इसको सॉल्व करिए, इसको सॉल्व कर लीजिए, आप लोग को आंसर मिल जाएगा। Determine the 99% value at risk over the one day period relative to the expected portfolio value. Relative to the expected portfolio value का मतलब होता है, अ, ten lakhs into one point zero one, ठीक है। तो ये अपना सॉल्व हो जाएगा। ओके, सो हम लोग चालू करेंगे वैल्यू एट रिस्क निकालने, बोला है ना अपने को। So value at risk is very important. हम लोग को बोला है, अ, determine the 99% value at risk over the one day period related to the expected portfolio value. तो पहले हम लोग 99% वैल्यू एट रिस्क निकालेंगे। So probability x is less than t is 0.01, यही होता है जो अपने को पी लेवल जो दिया रहता है। So probability z is less than, z is less than, uh, t minus 0.01 by 0.2 is equal to 0.01. Now the 1% value is what? Minus two point, one percent value is minus two point, minus two point three two six three is equal to T T minus zero point zero one by zero point two, ठीक है। तो पहले तो इसको सॉल्व करिए, पहले तो इसको सॉल्व करिए ये कितना आ रहा है यहां से। सो हम लोग का जो टी का जो वैल्यू आएगा, टी का जो वैल्यू आएगा this is zero point zero one plus, uh, zero point two into minus two point three two six three. इसको सॉल्व करिए, इसको सॉल्व करके बताइए कितना आ रहा है। ये मैंने F X eighty two E S plus calculator लिया है, तो this is zero point zero one. अच्छा पहले ये स्टैट मोड में है, तो स्टैट मोड से हटना पड़ेगा। Zero point zero one plus point two into minus two point three two six three. So this is coming to be minus, uh, zero point four five five two six. अब अपना इनिशियल वैल्यू कितना है, दस लाख है। सो दस लाख into minus zero point four five five two six into दस double zero triple zero. So this is minus four five five two six zero. ये टी का वैल्यू है, तो टी इज नेगेटिव मतलब वॉर इज पॉजिटिव मतलब लॉस। सो क्या बोल रहा है, four double five two six zero, ठीक है, फोर डबल फाइव। अपने को क्या बोला है, बोलते हैं ninety nine percent value at risk over the one day period related to the expected portfolio value, ठीक है, ठीक है। तो this is four, I guess they have done something else and I don't feel that it's correct, ठीक है। लेट्स सी, अब हम लोग देखते हैं इसको। सो नॉर्मल माइनस, देखो दस लाख के हिसाब से अगर हम लोग देखेंगे तो हम लोग का ये आ रहा है, ठीक है। सो बेसिकली ये अपना जो आया है दिस इज द, uh, ये वाला जो अपना है ये लॉस का फिगर आया है, ठीक है। अब रिलेटिव टू, uh, अपने को बोला है एक्सपेक्टेड पोर्टफोलियो वैल्यू, सो अपने क्या कर सकते हैं, दस लाख दस हजार minus four fifty five two six zero. एक बार देखो ये कितना आ रहा है तब समझ में आएगा। प्लस दस लाख दस हजार फाइव फिफ्टी फोर आ रहा है, एक्चुअली में देखो इसमें ना दो तीन तरीके से वॉर निकाला जा सकता है। हमने जो किया है, ये लोग बोला है over the one day period related to the expected portfolio value. So ये एक हमने निकाला, हमने यहाँ पर एक्स जो लिया है, हमने यहाँ पर जो एक्स लिया है ना, ये हमारा रिटर्न है। तो इसके हिसाब से अगर हम लोग करेंगे तो हम लोग का ये आएगा रिलेटिव टू टेन लाख टेन थाउजेंड अगर अपने करेंगे तो अपना आएगा five five four seven four zero. So basically बोलने का मतलब क्या है, क्योंकि ये लॉस इंडिकेट करता है, so there is a one percent chance, there is a one percent chance कि लॉसेस इसको एक्सीड करेंगे and there is a ninety nine percent chance कि जो लॉसेस है वो इसके अंदर रहेंगे। जब मैं इसको एक्सपेक्टेड फंड वैल्यू से माइनस कर देता हूं तो बेसिकली ये मेरा बन जाता है फंड वैल्यू। तो इसका मतलब क्या है, there is a one percent chance कि मेरा जो फंड वैल्यू है वो इससे कम रहेगा and there is a ninety nine percent chance कि मेरा जो फंड वैल्यू है वो इससे ज्यादा रहेगा। बट ये मैंने किया एक्स के रेस्पेक्ट में, बट अभी देखो ये लोग बोल रहे हैं रिटर्न, तो हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं one plus x less than t is zero point zero one. तो अगर हम लोग ऐसे करते हैं, अगर हम लोग इसको ऐसे करते हैं तो क्या होगा वो मेरे को देखना है। One plus x less than t, so यहां से क्या आ जाएगा, probability, uh, one plus x is less than t which is zero point zero one, so probability x is less than t minus one which is zero point zero one, ठीक है। So again probability z is less than t minus one minus, uh, zero point zero one, I guess same ही आएगा, इससे भी वही चीज आएगा। ये लोग कुछ तो गड़बड़ किए हैं एक्चुअल में। देखो होना तो यही चाहिए कि, uh, over the one day period related to the expected portfolio value ना, नहीं अगर हम लोग इससे भी करेंगे तो भी तो हम लोग का सेम ही आएगा, one plus x is less than t, so x is again less than t minus one, so ठीक है, करके देखते हैं। जेड एक्स तो हमारा वही फॉलो करेगा, x again will follow normal zero point zero one, x will follow normal zero point zero one comma zero point two का स्क्वायर, ठीक है। सो ये माइनस हो गया अपना, ठीक है। So whole divide by 0.2 is 0.01, ठीक है। एक बार करके देख लेते हैं। T minus one minus 0.01 by 0.2 is minus two point three two minus two point three two six three. एक बार इसको सॉल्व करके देखते हैं। So this is minus two point three two six three into zero point two plus, uh, 1.01 if I'm not wrong. So this is coming 0.54474. So basically यहाँ पर मेरा जो T आ रहा है, uh, यहाँ पर मेरा जो T आ रहा है this is positive, मतलब मेरा जो वॉर आएगा वो आएगा नेगेटिव, मतलब फंड वैल्यू। अब इसको हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं 10 लाख से, ठीक है। सो वॉर मेरा आएगा minus five double four seven four, minus five double four, uh, seven four zero. War negative है तो इसका मतलब क्या है, 1% चांस है, 1% चांस है कि मेरा जो फंड वैल्यू है, मेरा जो फंड वैल्यू है, 1% चांस है कि मेरा जो फंड वैल्यू है वो इससे कम रहेगा, एंड 99% चांस है कि मेरा जो फंड वैल्यू है वो इससे ज्यादा रहेगा, ठीक है। अब एक बात बोलो, हम लोग को बोला है relative to the expected portfolio value. So अब अगर हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं 10,10,000, ठीक है। सो अब अगर हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं 10,10,000, ठीक है, सो दस लाख दस हजार minus five double four seven four zero, so this is four sixty five two six zero. अब अपना आंसर सही आ रहा है, four sixty five two six zero, ठीक है। सो बेसिकली पहले देखो मैंने गलती क्या किया था, यहाँ पर मैंने गलती क्या किया था, मैंने सिर्फ एक्स को ले लिया था, बट मेरे को लेना था वन प्लस एक्स, because यहाँ पर बात किसका हो रहा है, बात हो रहा है रिटर्न का। सो बात हो रहा है रिटर्न मतलब क्या होता है, वन प्लस एक्स होता है कि भाई मैंने 1 रुपया लगाया उस पे, आ, कितना रिटर्न है, ठीक है ना। सो बेसिकली हम लोग को अगर पूरा एक बार में आंसर चाहिए Over the one day, over the one day period बोला है, ठीक है। तो खाली एक्स लेने से नहीं आएगा, ये मैंने जो किया this is गलत, ये रॉन्ग है, ठीक है ना, ये वाला प्रोसेस रॉन्ग है। So this is the right process. So 1 plus x less than t से चालू करेंगे, एक्स का मेरे को डिस्ट्रीब्यूशन ऑलरेडी पता है, so x is basically the interest, मैंने बेसिकली जो भी अर्न करेंगे हम लोग। So 1 plus x is less than, uh, 1 plus x is, uh, less than t, so x is less than t minus 1, ठीक है ना, दोनों तरफ माइनस वन करेंगे। फिर मैंने z में कन्वर्ट किया, इक्वेट किया, सो मैंने यहाँ पर t का वैल्यू पॉजिटिव आ रहा है, t का वैल्यू पॉजिटिव मतलब और नेगेटिव मतलब फंड वैल्यू, ठीक है। सो फंड वैल्यू का मतलब क्या होता है, 1% चांस है कि मेरा जो फंड वैल्यू होगा वो इससे कम होगा, 99% चांस है कि मेरा जो फंड वैल्यू होगा वो इससे ज्यादा होगा। Now relative to 10,10,000 जब मैं कर रहा हूं तो मेरा ये आ रहा है। Now this is again positive, war में पॉजिटिव आना मतलब लॉस, वॉर में पॉजिटिव आना मतलब लॉस। अब इसका मतलब क्या है मैं आपको समझा देता हूं, अब इसका मतलब क्या है मैं आपको समझा देता हूं। सो 465 260 मेरा वॉर आ रहा है, राइट, मेरा वॉर आ रहा है मतलब ये लॉस इंडिकेट कर रहा है क्योंकि ये पॉजिटिव है। तो इसका मतलब क्या है, 1% चांस है कि मेरा जो शॉर्टफॉल है, मेरा जो शॉर्टफॉल है रिलेटिव टू, मेरा जो शॉर्टफॉल है रिलेटिव टू 10,10,000, मेरा जो शॉर्टफॉल है रिलेटिव टू 10,10,000, uh, 1% चांस है कि मेरा जो शॉर्टफॉल है relative to 10,10,000 will exceed this amount, will exceed this amount, ठीक है। एंड 99% चांस है कि मेरा जो शॉर्टफॉल है relative to 10,10,000 will be less than this amount. समझ गया? मतलब बोलने का मतलब क्या है, रिलेटिव टू 10,10,000 का मतलब क्या है, 1% चांस है कि मेरा जो शॉर्टफॉल होगा वो, अ, इससे ज्यादा होगा और 99% चांस है कि मेरा जो शॉर्टफॉल होगा वो इससे कम होगा। This is very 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 important question for your exam, ठीक है। So determine the minimum number of days that would need to pass such that the probability of a 99% one day war event is at least 50%. ये बहुत सिंपल है, ठीक है। सो 99%, सो हम लोग कैसे चालू करेंगे, probability, probability not seeing, not seeing a 99% war, uh, event, war event in n days, in n days is 0.99 to the power n. Probability of not seeing a 99% war event in n days, ठीक है। एक दिन देखो वॉर होगा, वॉर को एक्सीड करेगा इसका प्रोबेबिलिटी है 1%, नहीं एक्सीड करेगा इसका प्रोबेबिलिटी है 0.99। दो दिन में क्या होगा, 0.99 का स्क्वायर, तीन दिन में क्या होगा, 0.99 का क्यूब एंड सो ऑन, ठीक है। और ये बोलता है ये जो है, is at least 50%, माने minimum number of days is at least 50%, मतलब 0.99 को पहले इक्वेट कर दो, 0.99 टू the power n को इक्वेट कर दो 0.5 से, ठीक है। तो यहाँ से सॉल्व कर लो, दोनों तरफ लॉग ले लो। So n L N 0.99 is equal to L N 0.5। So मेरा एन यहाँ से कितना आएगा, L N 0.5 by L N 0.99, ठीक है। तो यहाँ से मेरा जो एन आएगा, यहाँ से मेरा जो एन आएगा, सो यहाँ से n will be greater than equal to 69 days. यहाँ से बेसिकली मेरा जो एन आ रहा है, अ, L N 0.5 divided by L N 0.99, so this is 68.96 and n should be greater than that. So n should be greater than equal to 69. एक बार करके देख लेते हैं, 0.99 टू द पावर 69, सो इससे मेरा आ रहा है 0.499, ठीक है। और अगर मैं पावर में जाके 68 करता हूँ सो आ रहा है 0.50। तो वही हम लोगों को क्वेश्चन में बोला था कि भाई determine the minimum number of days that would, uh, need to pass such that the probability of a 99%, uh, one day war event is at least 50%, ठीक है, uh, is at least 50% बोला है ना, मतलब बोलने का मतलब क्या है, determine the minimum number of days that would need to pass such that the probability of a 99% one day war event is at least 50%. मतलब n should be greater than equal to 69, ठीक है। Minimum number of days that would need to pass such that the probability of a 99% one day war event is at least, देखो पावर में जब 68 है ना, तो 68 कॉन्सेक्यूटिव डेज अगर नहीं होगा, अ, तो तुम्हारा 0.504 आ रहा है, और जैसे ही मैं पावर में 69 करता हूँ तो वो 0.499 आ रहा है, समझ रहे हैं ना। तो बेसिकली 69 will be the answer, मतलब 69 या फिर उससे ज्यादा, ठीक है। माने तुम लोग में भी नहीं समझ पा रहा है, not seeing, not seeing a 99% war event in n days. हम लोग को क्वेश्चन में क्या बोला, minimum number of days that would need to pass such that the probability of a 99% one day war event is at least 50%।
हम लोग को यहां पर क्या चाहिए कि सिक्सटी नाइन्थ डे पे करवाना है, सिक्सटी नाइन्थ डे पे करवाना है, बोला है ना। यहां पर क्या बोला है, minimum number of days that would need to pass such that the probability of a 99% one day war event is at least, is at least 50%. So basically one day war event, uh, one day war event का तुम्हारा मिनिमम, uh, 50% होना चाहिए। तो 69 पे होगा, मतलब 69 पे होगा, 69 या फिर इससे ज्यादा पे होगा, ठीक है। देख लो इसको एक बार, देख लो इसको एक बार। एक क्वेश्चन और है, क्वेश्चन नंबर 9 देख लो। An insurance company offers a special type of policy to actuarial students to cover the cost of celebrations when they qualify. The policy pays a fixed sum of 500 when a student passes his or her final exam. Students pay a premium of 50 at each exam session irrespective of how many exams they are sitting, and the last premium is paid in the exam session where the student qualifies. There are 2 exam sessions each year, April, October. Premiums are paid in the month of the exam. Exam results are published immediately after the exam, and the 500 is paid if the student has qualified. The insurer has issued 3 policies on 1st January 19 to students who are close to qualifying. The insurers, uh, uh, the insurer assumes that each student has a 25% chance of qualifying in each future exam session. The insurer's initial assets are 750 and this does not earn any interest. So initial assets are 750. Calculate the insurer's assets after April 19 premiums are received. तो प्रीमियम वो रिसीव करेगा 3 जन का, एक जन से 50 रुपए करके ले रहा है। सो बेसिकली क्या हो जाएगा, plus 50 into 3, so the total premium is, मैंने टोटल एसेट्स इज 900। फिर हम लोग को बोला है calculate the probability of ruin when the exam results are released. तो क्वालिफाई करने पे कितना देना है, 500। अगर 2 बच्चा बन जाएगा तो रुइन हो जाएगा। सो एक्स वन जो है वो 2 होगा, एक्स वन जो है वो 3 होगा। If 2 or more students qualify, if 2 or more students qualify. बहुत सिंपल सा है, बोला तीन जन को पॉलिसी बेचा है, तीन जन को पॉलिसी बेचा है, पचास रुपए करके प्रीमियम लेगा, क्वालिफाई होने पे पाँच सौ, और क्वालिफाई होने का प्रोबेबिलिटी हम लोग को दे दिया है, बाकी सब क्वेश्चन पूछ रहे हैं। सो दो जन क्वालिफाई करेगा, दो जन क्वालिफाई करेगा तो 0.25 का स्क्वायर इंटू 0.75, एक जन क्वालिफाई नहीं करेगा, और ये तीन तरीके से हो सकता है, ठीक है। तीनों जन क्वालिफाई करेगा 0.25 का क्यूब, ये सिर्फ एक ही तरीके से हो सकता है। अपने को निकालना क्या था कि पहला एग्जाम सेशन में ही दो या फिर उससे ज्यादा लोग क्वालिफाई कर जाए, तो इन दोनों को अपन प्लस कर देंगे, इन दोनों को अपन प्लस कर देंगे, अपना एसेट्स आ जाएगा। फिर बोल रहा है assuming that no students qualified in April 19, calculate the insurer assets after October 19 premiums are received. ये भी अगेन बहुत सिंपल है। सो अगेन अपने क्या करेंगे, 900 में अपने ऐड कर देंगे 50 रुपया तीन जन का। सो अब 1050 हो गया। अब रुइन कब होगा, जब सिर्फ तीन बच्चा क्वालिफाई करेगा। Ruin will occur only if all three students qualify. So second exam session में तीनों बच्चा क्वालिफाई करेगा, 0.25 का क्यूब, ठीक है। उसके बाद में assuming that one student qualified in April 19, अगर अप्रैल 19 में calculate the insurers assets after the October 19 premiums are received, बहुत सिंपल है ये तो, ठीक है। सो बेसिकली एक स्टूडेंट क्वालिफाई किया अप्रैल 19 में, तो 900 मेरे पास में था। अगर मैं पूरा कैलकुलेशन एक बार में दिखाऊं तो 750 मेरे पास में था, उसमें पचास जन पचास रुपया करके तीन जन दिया, एक जन क्वालिफाई किया, मैं इसको 500 दे दिया, तो अभी बचा दो बच्चा। सो दो बच्चा से मैं 50 रुपया करके लूँगा। सो ये मेरा टोटल आता है, ये मेरा टोटल आता है पाँच सौ, पाँच सौ, ठीक है। अगर दो बच्चा क्वालिफाई कर गया, अगर दो बच्चा क्वालिफाई कर गया तो मैं रुइन हो जाऊँगा, राइट, क्योंकि एक बच्चा क्वालिफाई किया तो मैं रुइन नहीं होऊँगा। So second X two is equal to two. So दो बच्चा, दो बच्चा है और दोनों बच्चा अगर क्वालिफाई कर गया, क्योंकि अगर एक बच्चा अप्रैल 19 में निकल गया, देखो अप्रैल 19 में अगर एक बच्चा निकल गया तो बचा कितना, दो बच्चा बचा ना, तो दोनों बच्चा करेगा मतलब 0.25 का स्क्वायर, 0.25 का स्क्वायर, 0.25 का स्क्वायर, ठीक है। फिर हम लोग को बोला calculate the overall probability of ruin before the end of year 2019। तो बेसिकली इसमें क्या हो सकता है, इसमें हम लोग को अलग-अलग सिनेरियोज बनाना पड़ेगा। पहला सिनेरियो क्या बन सकता है कि x1 में ग्रेटर देन इक्वल टू 2 हो जाए। फिर एक हम लोग क्या बना सकते हैं कि पहले वाले में कोई ना क्वालिफाई करे, पहले वाले में कोई ना क्वालिफाई करे और दूसरे में तीनों, अ, क्वालिफाई करे। एक और हम लोग क्या बना सकते हैं कि पहले वाले में एक क्वालिफाई करे और दूसरे वाले में दोनों क्वालिफाई कर जाएँ, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेंगे, और कोई सिनेरियो नहीं हो सकता है। Explain the impact on the ultimate probability of ruin if the insurer issues more policies on same terms, ठीक है। The expected payment पर पॉलिसी, In the first exam session. तो expected payment per policy, expected, uh, expected payment per policy, तो ये क्या आएगा मेरा 500 इंटू 0.25। एक्सपेक्टेड पेमेंट कितना हो रहा है, 500 देना है और देने का प्रोबेबिलिटी कितना है 25%, तो ये आ रहा है 125, 125 आ रहा है, right. This is significantly more than the premium, ये बहुत ज्यादा है, ये बहुत ज्यादा है। प्रीमियम जो हम लोग ले रहे हैं 50 रुपए से तो बहुत ही ज्यादा है, ठीक है। So the insurer should expect ruin at the first exam session if it issues more policies than its initial reserves can cover. तो अगर मान लो तुम 3 के जगह में 30 पॉलिसी बेच देगा तो तुम पहला ही, तुम पहला ही सेशन में, तुम पहला ही सेशन में रुइन हो सकता है, ठीक है। The volatility of the insurer's portfolio will also reduce. The volatility of the insurer's portfolio will, देखो यहां पर ये लोग बोला है, so the insurer should expect ruin at the first, uh, at the first exam session if the issue, if it issues. देखो तुम जितना ज्यादा पूलिंग करेगा, बेसिकली बोलने का मतलब क्या है, जो वोलैटिलिटी है वो बहुत कम होता है अगर पूलिंग बढ़ता है तो। पूलिंग अगर बढ़ जाएगा तो वोलैटिलिटी, जैसे मान लो तुम 3 से मूव किया 30 में, फिर तुम 30 से मूव किया 300 में, फिर तुम 300 से मूव किया 3000 में, ठीक है। सो वोलैटिलिटी कब कमेगा, वोलैटिलिटी कब कमेगा, जब वोलैटिलिटी कब कमेगा, जब तुम्हारे पास 3000 पॉलिसीज होगा, क्योंकि पूलिंग से क्या होता है, वोलैटिलिटी रिस्क कटता है, ठीक है। सो बेसिकली, अ, ये सारे रीजंस हैं। ये बहुत इजी क्वेश्चन है रुइन थ्योरी पे, एंड आज के दिन पे बहुत ज्यादा स्टैटिस्टिकल बेस्ड क्वेश्चन नहीं आता है रुइन थ्योरी पे, इसी टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन का सारांश बिल्कुल सिंपल है, क्वेश्चन का जो सारांश है वो बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। हम लोग को बोला है, हम लोग को क्या बोला है, स्टूडेंट क्वालिफाई करेगा, स्टूडेंट क्वालिफाई करेगा 500 रुपया देंगे, ठीक है, उसके लिए प्रीमियम लेंगे 50-50 रुपया, ठीक है, और प्रोबेबिलिटी दे दिया है, क्लियर करने का प्रोबेबिलिटी है 25% और नहीं क्लियर करने का प्रोबेबिलिटी है 75%, बस यही है क्वेश्चन में। So thank you, that's it from, uh, April 19 paper. इसके बाद में हम लोग मूव करेंगे सितंबर 19 पेपर में, ठीक है। हमने सबसे पहले किया सितंबर 23, फिर हमने किया अप्रैल 23, फिर हमने किया अप्रैल 19, अब हम लोग करेंगे सितंबर, अ, इसके बाद में हम लोग करेंगे, अ, सितंबर 19 का पेपर, ठीक है ना। Thank you all of you.